गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल jobs wale bhaiya में। जैसा कि आप लोग अभी अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि बिहार में आज से शुरू हो जाएँगे कई तरह के काम। तो ये ऐसा बिहार के लिए ही सिर्फ नहीं है, ये पूरे पूरे इंडिया में आज से मतलब दिल्ली एनसीआर की कुछ सीमाएँ हैं, कुछ क्षेत्र हैं, उनको छोड़ के पूरे भारत में काफ़ी सारे काम जो है आज से शुरू हो जाएँगे। तो जो स्टूडेंट्स हैं उनको लेकर के मैं वीडियोस बनाता हूँ, जो छात्र तैयारी कर रहे हैं उनके लिए। तो उन लोगों के लिए क्या कुछ चेंजेस होगा उसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो अच्छी न्यूज़ भी है आप लोगों के लिए, क्योंकि सरकार कुछ पॉजिटिव कदम ले रही है इसके लिए, और काफ़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी पूरे देशवासियों को, साथ देना पड़ेगा सरकार का, गवर्नमेंट का, तब जाके कुछ हम लोगों को बेनिफिट होगा इसका। अगर हम लोग कुछ फिर असावधानी दिखाते हैं तो जिस कारण से, जैसा कि मोदी जी ने पहले ही कहा है कि अगर कुछ भी कोई भी केस नया आता है तो काफ़ी कड़े कदम उठाए जाएँगे और पूरी तरह तरीके से वहाँ पे बंदी कर दी जाएगी। तो अभी हम लोगों को सावधानी बरतनी है। और चलिए मैं बताता हूँ कि आप लोगों स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए क्या कुछ अच्छा होने वाला है। जैसा कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि आज क्या न्यूज़ निकल के आया है, और एक चीज़ और मैं दिखाऊंगा कि आज वाकई में क्या-क्या चीज़ें खुलने खुल सकती हैं और किन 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 व्यापार में छूट मिला है और किसको अभी भी पूरी तरीके से बंद रखा गया है। तो ये देख लेंगे वीडियो तो आप लोग सावधान रहेंगे और गलतफहमी अपने बीच में नहीं पालें। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या-क्या चेंजेस आज से हुए हैं और क्या-क्या बदलाव आए हैं, किन कामों में छूट मिला है। जो तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, अब जो देश में पाँच पॉइंट करके यहाँ पे दिया हुआ है क्या-क्या बदलेगा वो देखते हैं पहले। तो पहले नंबर पे है कि किसानों को खेती से जुड़े काम करने की छूट रहेगी, कृषि उपकरण की दुकानें खुली रहेंगी, बिजली मरम्मत के कार्यों से जुड़े लोगों के अलावा प्लम्बर और कारपेंटर को काम के लिए छूट मिलेगा। दूसरा नंबर है स्वास्थ्य संबंधी पैकेजिंग सामग्री और कच्चे माल की विनिर्माण इकाइयाँ चालू रहेंगी, IT और इससे जुड़े सेवाएँ वाले दफ्तर शुरू हो सकेंगे, पचास फीसदी स्टाफ ही काम करेंगे, फिफ्टी परसेंट स्टाफ के साथ ये जो प्राइवेट कंपनी है ये शुरू हो जाएंगी। तो तीसरा आता है दोस्तों, ट्रक रिपेयर के लिए हाईवे पर दुकानें और ढाबे खुले रहेंगे, न्यूनतम दूरी स्थानीय प्रशासन तय करेगा। ऐसा माना जा रहा है कि दस किलोमीटर या पाँच किलोमीटर के रेंज में एक ढाबा या फिर जो एक ट्रक रिपेयरिंग सेंटर है वो खुला रहेगा। चौथे नंबर पे आता है कि सरकार ने ग्रामीण इलाकों में कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान, पानी की सप्लाई, बिजली और संचार से जुड़ी परियोजनाओं को, गतिविधियों को छूट दिया है। और पाँचवें नंबर पे आता है शहर के बाहर सड़क, सिंचाई, बिल्डिंग, अक्षय ऊर्जा और सभी प्रकार के इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट में निर्माण काम भी सोमवार से शुरू हो जाएगा। इसके लिए मजदूर साइट पर ही उपलब्ध होने चाहिए। तो जो मजदूर का रजिस्ट्रेशन निर्धारित किया जाएगा डीएम के द्वारा और उसके बाद ही वो लोग रजिस्टर होंगे और वहाँ से उन लोगों को बुलाया जाएगा। और देखिए स्टूडेंट्स, आपके लिए जो अच्छी खबर है वो मैं इंडिकेट कर देता हूँ। इस इस पोर्शन में आपको दिखेगा जो आईटीआई वाले या फिर जो शिक्षा से आप लोग जुड़े हुए हैं, स्टूडेंट्स हैं जो, उनके लिए देखिए यहाँ पे कह रहे हैं कि रोज़गार सृजन के सभी कार्य शुरू किए जाएंगे। सोमवार से मनरेगा के तहत काम शुरू कर दिया जाएगा। तो मनरेगा तो मजदूरों के लिए होता है, आप लोगों के लिए इसमें कुछ नहीं है। लेकिन आगे देखिए क्या कहता है, ताकि मजदूरों को रोज़गार मिल सके और सात निश्चय के कार्यक्रम भी शुरू किए जा सकेंगे। तो मतलब सात निश्चय जो पहले से ही आप लोगों को पता होगा कि सात निश्चय के तहत ही आईटीआई कॉलेजेस में जो बने हैं एक सौ बावन, वो उसी के निश्चय बने हैं। तो उसके निश्चय ये भी था कि उसमें सुस अच्छे ढंग से जो अध्ययन का कार्य है वो प्रारंभ हो जाए, तो वो उसमें आता है। तो आप लोगों के लिए अच्छी बात है कि कुछ उसमें अगर ऑफिस खुलेगा तो कुछ नोटिस नोटिफिकेशंस जो अभी नहीं आ रहे थे वो आने शुरू हो जाएंगे। जो स्टडी अध्ययन कार्य है वो बाधित रहेगा, क्लासेस नहीं चलेंगी, लेकिन जो बाकी चीज़ें हैं वो चलेंगी। तो आगे देखिए क्या लिख रहा है कि मुख्य व ग्रामीण सड़क, पुल, पुलिया आदि के निर्माण कार्य भी शुरू हो जाएंगे, तटबंधों आदि के मरम्मत कार्य भी शुरू होंगे, ज़मीन की रजिस्ट्री भी शुरू हो जाएगी। साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों तथा औद्योगिक क्षेत्र के यूनिट चालू करने की अनुमति दी गई है। जूट उद्योग, सीमेंट, अलकतरा माइनिंग के उद्योग, ऑयल, गैस रिफाइनरी और खाद्य संस्करण उद्योग भी शुरू होंगे। तो इतनी चीज़ें आपने देख लिया। तो इससे आप लोग कन्फ्यूज़न ना हो तो एक पीडीएफ मेरे पास है, उसमें क्लियर बताया हुआ है कि क्या चीज़ें चालू हो रही हैं, क्या चीज़ें बिल्कुल चालू नहीं होंगी। तो वो पीडीएफ पे ले जाऊंगा आप लोगों को डायरेक्ट, और वहाँ पे क्लियर आप लोग जान जाएंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। और वो पीडीएफ किसी को चाहिए होगा तो कमेंट में मुझे कमेंट करेगा तो मैं उसको प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए हम लोग सीधा चलते हैं वहाँ पे, जिक्र करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपके स्क्रीन पे है कि खुलने योग्य प्रतिष्ठानें, यहाँ पे आप देख सकते हैं खुलने योग्य और नहीं खुलने योग्य ये हैं, और सीमित शिथिलता देने योग्य प्रतिष्ठानें। तो इसका मतलब बताता हूँ मैं, खुलने योग्य प्रतिष्ठानें हैं जो इनमें से कुछ को खुलने का मौका मिलेगा आज से, और नहीं खुलने वाले जो हैं सेकेंड नंबर पे वो बिल्कुल नहीं खुलेंगे। और सीमित शिथिलता देने वाले मतलब जो होम डिलीवरी किताबों की दुकानों के लिए ही बस है और मार्बल स्टाइल्स की दुकानों के लिए है ये, कि अगर कोई अगर दुकानदार एलिजिबल है होम डिलीवरी करने के लिए तो उसको परमिशन लेके वो वो काम कर सकता है। तो चलिए देखते हैं कि खुलने योग्य प्रतिष्ठानों में कौन कौन सी दुकानें हैं। मेडिकल स्टोर्स, सभी प्रकार के हॉस्पिटल, सभी प्रकार के कृषि यंत्रों की दुकानें, खाद बीज, पेस्टिसाइड्स की दुकानें, अनाज मंडी, सब्जी मंडी, आटा तेल मिल्स, चावल की फैक्ट्रियाँ, ईंट भट्ठा, आटा चक्की मिल्स, धोबी की दुकानें, पेट्रोल पंप, टायर पंचर की दुकानें, हरा चार चारा टाल, सब्जी फ्रूट्स की दुकानें, ऑप्टिशियंस की दुकानें, सुविधा centre, gas agency, dry fruits, सभी प्रकार की प्राचीन की दुकानें, मार्ट, दूध पनीर की दुकानें, bank, ATM, water care camper की दुकानें, ई कॉमर्स कंपनीज, आयुष की दुकानें, पशु आहार की दुकानें, डेयरी, गोदाम, ware house, online sweets, home delivery जो कर पाएंगे बस उनके लिए, ऑनलाइन रेस्टोरेंट्स जो होम डिलीवरी कर पाएंगे उनके लिए, हाईवे पे जो ढाबे हैं वो खुल सकते हैं, कोरियर सर्विस, बेकरी की दुकानें, मिस्त्री मार्केट, कृषि यंत्र स्पेयर्स पार्ट्स की दुकानें, गराज या फिर गराज दोनों में से कोई एक, गाड़ियों की वॉशिंग सेंटर, ट्रांसपोर्ट कंपनी। चलिए ये तो होगी खुलने योग्य। अब देखते हैं नहीं खुलने योग्य। सभी शैक्षणिक संस्थान, सभी शैक्षणिक संस्थान नहीं खुलने का मतलब यहाँ पे ये है कि वहाँ की ऑफिसें तो खुल जाएंगी, सारी जो बिहार सरकार की कार्यालय है वो खुलेंगी, लेकिन जो उनमें जो अध्ययन कार्य है वो नहीं शुरू होगा, तो इस कारण से स्टूडेंट्स वहाँ पे नहीं मिलेंगे आपको। अभी पनवाड़ी की दुकानें नहीं खुलेंगी, नाई की दुकानें नहीं खुलेंगी, ब्यूटी पार्लर्स नहीं खुलेंगे, लोहा मंडी की दुकानें नहीं खुलेंगी, प्लम्बर सैनिटरी की दुकानें नहीं खुलेंगी, कपड़े जूतों की दुकानें नहीं खुलेंगी, मनियारी की दुकानें नहीं खुलेंगी, सुनार की दुकानें नहीं खुलेंगी, सभी प्रकार के शोरूम्स बंद रहेंगे, बर्तनों की दुकानें, टेलर की दुकानें, होटल, ढाबे, इलेक्ट्रॉनिक सामान की दुकानें बंद रहेंगी, बस स्टैंड बंद रहेंगे, रेलवे स्टेशन बंद रहेंगे, फर्नीचर की दुकानें बंद रहेंगी, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा साहिब, सभी धार्मिक स्थल बंद रहेंगे, पर्यटन स्थल बंद रहेंगे, फुलवाड़ी की दुकानें बंद रहेंगी, फ़ोटो स्टूडियोज़ की दुकानें बंद रहेंगी, मैरिज पैलेस बंद रहेंगे, सभी प्रकार के ऑटो या ऑटो रिक्शा बंद रहेंगे। अगर कुछ किसी किन्हीं को विशेष वो प्राप्त है, आ, क्या बोलते हैं, पास अगर किन्हीं के पास है तो वो जा सकते हैं, या फिर जिनको परमिशन है डीएम से वो ऑटो वाले चला सकते हैं। सभी प्रकार के रंग रोगन की दुकानें बंद रहेंगी, गिफ्ट स्टोर्स, बच्चों के खिलौने, घड़ियाँ की दुकानें, दुपट दुपट्टा रंगाई की दुकानें, रेडीमेड कपड़ों की दुकानें, सभी प्रकार के गन हाउसेस की दुकानें, प्राइवेट कंपनी या ऑफिस, प्रॉपर्टी डीलर की दुकानें, न्यायालय न्यायालय मतलब कि कोर्ट भी बंद रहेगा, स्टैम्प्स भी बंद रहेंगे, स्टापस स्टाम्पस भी बंद रहेंगे। चलिए लक्कड़ मंडी बंद रहेंगी, जूस की दुकानें बंद रहेंगी, फास्ट फूड की दुकानें बंद रहेंगी और रेहड़ियाँ जो ठेले वाले लगाते हैं वो भी बंद रहेंगे, स्टेडियम व क्लब जिम बंद रहेंगे, अंडे की दुकानें बंद रहेंगी, चाय व कॉफ़ी की दुकानें बंद रहेंगी, गाड़ियों के शोरूम, कंप्यूटर की दुकानें बंद रहेंगी, मोबाइल की दुकानें और शोरूम भी बंद रहेंगी, मॉल्स बंद रहेंगे, सिनेमा हॉल बंद रहेंगे, तंबाकू की दुकानें बंद रहेंगी, म्यूजिकल शोरूम और दुकानें दोनों बंद रहेंगी, हॉस्टल बंद रहेंगे, टैक्सी स्टैंड बंद रहेंगे। और बाकी जो आपको यहाँ पे पता था कि जो इसको थोड़ा सा छूट मिलेगा, अगर कोई किताब की दुकान होम डिलीवरी करा सकता है तो उसको परमिशन लेके वो करा सकता है। तो ये चीज़ था आप लोगों के बीच। अगर आप लोग ये क्लियर हो जाएँ कि जो इसमें निर्धारित किया गया है उसमें से खुलने योग्य का मतलब ये नहीं है कि वो खुल जाएगा, उसमें से भी बहुत सारी चीज़ें को परमिशन मिलेगा तब जाके वो खुल सकता है। तो ये चीज़ जो आपने देख लिया तो आप लोगों के लिए अच्छी न्यूज़ यहाँ पे ये निकल के आ रही है दोस्तों कि आपका जो ये कार्यालय है, जो भी बिहार सरकार का कार्यालय है, वो खुल जाएगा। उसमें सारे स्टाफ काम नहीं करेंगे, पचास परसेंट स्टाफ काम करेंगे, फिफ्टी परसेंट। तो उससे ये होगा कि वहाँ पर जो कार्यबाधित है, जो भी नोटिफिकेशंस जारी करने हैं वो जारी होने लगेंगे। तो आप लोगों के बीच कुछ अच्छा भी आ सकता है, कुछ वैकेंसीज़ जो काफ़ी ज़रूरी है। ये तो मैं नहीं कहूँगा कि अच्छे ज़्यादा वैकेंसीज़ आएंगी, क्योंकि काफ़ी आर्थिक स्थिति ख़राब है पूरे देश की, पूरी दुनिया की ख़राब है दोस्तों। तो अपने बिहार के भी कुछ अच्छी नहीं है, तो इसलिए जो सरकार है वो काफ़ी सोच समझ के आगे का कदम उठाएगी। तो घबराएं बिल्कुल नहीं, लेकिन जो भी ज़रूरी हैं वो तो आएंगे ही आएंगे। तो आज से ऑफिस खुल गया है, तो यही बताना था दोस्तों। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद। अगर कोई फ्रेंड्स अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है आप लोगों ने तो ज़रूर कर लें। और आप लोगों को जैसे पता है कि आईटीआई अनुदेशक और सीटीआई वाले जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए चैनल काफ़ी स्पेशल है, ज़रूरी है, तो आप लोगों को तो इसे सब्सक्राइब करना ही है। सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को बताएं, शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट सबसे पहले मिलता रहे। चलिए धन्यवाद।